दोस्तों अगर आप इस चैनल पे पहली बार आएं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन पे याद से क्लिक कीजिएगा आपको तुरंत नोटिफिकेशन्स मिल जाएंगे खुद वो बदलाओ बनिये जो दुनिया में आप देखना चाहते हैं ये वाक्याग से सालों पहले महात्मा गांधी ने कहे थे और इन वाक्यों को अगर किसी व्यक्ति ने हकीकत में बतला है तो वो है इलॉन मस्क इलॉन मस्क अफरीकी मूल के इंवेस्टर, इंजिनियर और बिजनस्मेन है और आज की समय में वे पूरी दुनिया में अपनी दूरगामी सोच की वज़़ा से काफी प्रशिद्धी पा चुके हैं इलॉन मस्क की सोच हमेशा से ही इंसानों की परिशानियों को दूर करने पर केंद्रित रही है और इसी सोच की वज़़ा से वे पूरी दुनिया भर में जीनियस एंतरपेनियोर के नाम से भी जाने जाते हैं एलॉन आज के समय में Forbes के अनुसार दुनिया के किसमे सबसिधनी व्यक्ति है लेकिन दोस्तो कोई भी व्यक्ति जन्म से अमीर नहीं होता इस पायदान पर पहुचने के लिए उसे ना जाने कितनी महनत करनी पड़ती है ठीक उसी तरह ही इलॉन मस्क ने भी बचपन से ही काफी महनत की और बहुत सारे संगर्षों के बाद आज वे लाखो युवाओं के लिए एक इंस्पिरेशन बन चुके है तो चलिए दोस्तों इलॉन मस्क के इस मोटिवेशनल लाइब जर्नी को हम शुरू से जानते है तो दोस्तों कहानी की शुरुबात होती है आज से करीब 46 साल पहले से जब साउथ अफरिका के प्रिटोरिया शहर में 28 जून 1971 को इलॉन मस्क का जन्ध हुआ उनके पिता का नाम एरोल मस्क था और वे एक इंजीनियर होने के साथ साथ एक पाइलेट भी थी और उनकी मा का नाम मेई मस्क था जो की एक मॉडल और डाइटीशन थी इलॉन मस्क बचपन से ही पढ़ने में काफी दिलचस्पी रखते थे और हमेशा ही किताबों के आसपास देखे जाते थे और सिर्फ 10 साल की उम्र में उनको कम्प्यूटर्स में भी काफी इंटरेस्ट हो गया था और सिर्फ 12 साल की छोटी से उम्र में उन्होंने कम्प्यूटर प्रोग्रामिंग सीख कर एक ब्लास्टर नाम का गेम बना डाला जिसे कि उन्होंने 500 डॉलर की कीमत पर PC and Office Technology नाम की एक कम्पनी को बेज दिया और यहीं से इलोन मस्क की प्रतिभा साप साप छलकने लगी थी वो बचपन में आईजैक आसी मोग की किताबे पढ़ा करते थे और शायद यहीं से उनको टेकनालोजी के प्रतीतना लगा हो गया था बचपन में इलोन को स्कूल के दिनों में बहुत परिशान किया जाता था एक बार तो कुछ लड़कों के ग्रूप ने उनको सीडियों से धक्का दे दिया और उनको तब तक मारा जब तक की वा बिहोश नहीं हो गया इसके लिए उन्हें कई दिनों तक हॉस्पिटल में भी भरती होना पड़ा था लेकिन दोस्तों इलोन मस्ट को भले ही बचपन में इतनी सारी परशानियों का सामना करना पड़ा पर आगे चलकर उन्होंने मानौता के हित में काफी सराहनी ये काम किये सत्रा साल की उम्र में इलोन मस्क ने क्वीन युनिवर्सिटी से अपनी ग्रेजुएशन के पढ़ाई शुरू की और वहाँ पर दो साल पढ़ने के बाद वे उनिवर्सिटी और पेंसिलवेनिया टांसफर हो गए जहां उन्होंने 1992 में फिजिक्स में बैचलर आफ साइन्स की डिग्री ली 1995 में इलोन मस्क पीएजडी करने के लिए कैरलिफोर्निया सिप्थ हो गए लेकिन वहाँ पर रिसर्च शुरू करने के मातर दो दिन के अंदर ही उन्होंने पढ़ाई छोड़ दी और एक सफल व्यावसाई बनने के लिए अपने कदम बढ़ा लिए 1995 में अपने भाई के साथ इलोन मस्क ने जिब टू नाम की एक सौफ़वेर कंपनी शुरू की जिसे की आगी चलकर कॉम्पैक्ट ने 307 मिलियन डॉलर जैसी बड़ी रकम देकर खड़ी इतली और इसके बिखने के बाद जिब टू में अपने 7% के सेयर से इलोन मस्क को कुल 22 मिलियन डॉलर मिले और फिर 1999 में इन पैसों में से 10 मिलियन डॉलर का इन्वेस्ट करते हुए इलोन ने X.com की अस्थापना की जो की एक फाइनेंसियल सर्विस देने वाली कंपनी थी और एक साल बाद यह कंपनी कॉन्फिनिटी नाम की एक कंपनी के साथ जुड़ गई और दोस्तों बदा दू की कॉन्फिनिटी कंपनी की एक मनी ट्रांसफर सर्विस हुआ करती थी जिसे की अब हम पेपाल के नाम से जानते हैं और तभी से लेकर अब तक पेपाल मनी ट्रांसफर का काफी लोगप्रियम आद्यम रहा है 2002 में इबे ने पेपाल को 1.5 बिलियन डॉलर की और विश्वश्निय रकम देकर खरीद लिया और इस डील के बाद इलॉन मस्क को 165 मिलियन डॉलर मिले और दोस्तों बता दू की इलॉन मस्क पेपाल के सबसे बड़े शेयर होल्डर थी और फिर 2002 में अपने जमा किये हुए पैसो में से 100 मिलियन डॉलर की बड़ी रकम के साथ इलॉन मस्क ने स्पेस एक्स नाम की एक कमपनी की अस्थापना की और यह कमपनी आज के समय में स्पेस लॉंचिंग वीकल बनाने में कारियरत है और मस्क ने एक इंटर्विव में बताया कि 2030 वे इंसानों को मंगल ग्रह पर बसाने की पूरी तैयारी में है 2003 में इलॉन मस्क ने दो लोगों के साथ मिलकर टेसला इंक नाम की एक और कमपनी की शुरुवात की और 2008 के बाद से ही वे टेसला के CEO के तौर पर काम कर रहे हैं और दो तो शायद आपको तो पता ही होगा कि टेसला की खास्यत इसकी लाजवाब इलेक्ट्रिक कार्स है और फिर 2006 में मस्क ने अपने कजन की कमपनी सोलर सिटी को फाइनेंसियल कैपिटल मुहया करवा कर इसे शुरू करने में अहम रोल अदा किया और फिर 2013 में सोलर सिटी युनाइटेड इस्टेट में सोलर पावर सिस्टम मुहया कराने वाली दूसरी सबसे बड़ी कमपनी बन गए और फिर आगे चल कर 2016 में टेस्टला इंक ने सोलर सिटी को अपने अंतरगत ले लिया और आज की समय में सोलर सिटी पूरी तरह से टेस्टला इंक की अंतरगती काम करती है दिसंबर 2015 में इलॉन मस्क ने एक Artificial Intelligence Research कमपनी की शुरुवात की जिसका नाम Open AI रखा गया जिसके तहत वो मानवता के लिए Artificial Intelligence को फायदेमंद और सुरच्छित बनाना चाहते है 2016 में इलॉन मस्क Neuralink नाम की एक कमपनी के को फाउंडर बने और यह कमपनी Artificial Intelligence और Human Brain को जोड़ने की काम में लगी हुई है तो कुल मिला जुला कर दोस्तों देखाना आपने एलॉन मस्क किस तरह से अलग-अलग तरह के बहुत सारे कामों में लगे हुए है और इस बात से उन्होंने साबित कर दिया है कि उनके जैसा सोच रखने वाले व्यक्ति है कुछ बड़ा कर बाते है वैसे तो आज वो एक जानी-मानी हस्ती है और दुनिया भर में नाम कमा चुके है लेकिन उनका मानना है कि दुनिया में अभी भी बहुत सारी ऐसी चीज़े है जिसे कि बहतर करके मानों के हितों में काम किया जा सकता है उम्मीद है कि आपको इलन मस्क की यह लाइप स्टोरी जरूर पसंद आई होगी आपका बहुमोली समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवात झाल